नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। देखिए, South Delhi Municipal Corporation की SDMC की वैकेंसी निकली हुई है टीचर Nursery टीचर्स के लिए। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि कितनी वैकेंसी निकली हुई है, कब से फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज क्राइटेरिया है और क्या सैलरी पैकेज देंगे और कब तक आपको परमानेंट है, टेम्परेरी है या कॉन्ट्रैक्चुअल कैसी क्या है। तो चलिए अपना वीडियो को शुरू करते हैं हम। देखिए, सबसे पहले तो जो जो जॉब है उसकी प्रोफाइल का पता होना चाहिए। जो जॉब है Teacher Nursery की है और इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इसमें दो इन्होंने बताया है कि जो बारहवीं है वो पास होनी चाहिए पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ। और इसके साथ साथ जो डिप्लोमा है, जो teacher train nursery teacher training education programme का है डिप्लोमा, वो होना चाहिए। Duration of not less than two years, मतलब दो साल का तो होना ही होना चाहिए, दो से कम का नहीं चलेगा। और जो बीएड Nursery होती है, बीएड जो जनरल होती है वो नहीं, बीएड Nursery स्पेशल होती है वो अगर है वो भी चल जाएगी। और बारहवीं में पैंतालीस परसेंट मार्क्स चाहिए। और हिंदी जो दसवीं तक है, हिंदी सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। जो एज लिमिट है, जो जनरल की है, जनरल की एज है अठारह से तीस, एस सी एस टी की अठारह से पैंतीस, एस टी के लिए अठारह से पैंतीस, ओ बी सी की है अठारह से तैंतीस तक, और अदर्स हैं जो वो अठारह से चालीस जो बच गए, पी डब्ल्यू डी वगैरह। देखिए, अब बता देते हैं कि भाई जो डेट वगैरह है, इसकी जो डेट इंपॉर्टेंट डेट है, जो वेबसाइट पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वो होगा एक अगस्त से, जो कि कल से स्टार्ट हो चुके हैं। जो क्लोजिंग डेट रहेगी इसकी चौदह आठ दो हज़ार अठारह है, पाँच बजे तक। और जो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे कैंडिडेट वो किए जाएंगे सत्ताईस से और उनतीस अगस्त के बीच में। और जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए जाएंगे वो किए जाएंगे सात सितंबर और ग्यारह सितंबर के बीच में। जो सेलेक्ट हो गए हैं कैंडिडेट उनकी लिस्ट लगेगी चौदह से चौबीस के बीच में सितंबर में, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद है। और जो अपॉइंटमेंट लेटर दिए जाएंगे वो दिए जाएंगे पच्चीस के ही, पच्चीस से और छब्बीस से जो होंगे। और जो ज्वाइनिंग होगी वो सत्ताईस सितंबर से तीस सितंबर के बीच में आपको ज्वाइनिंग करनी होगी। अब बात कर लेते हैं कि इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, कैसे क्या वो पर्सन वो बनाएंगे, मेरिट लिस्ट बनाएंगे। इसमें देखिए जो अकेडमिक क्वालिफिकेशन है आपकी, जो मान लीजिए आपने सेकेंडरी एग्ज़ाम जो जितने भी मान लीजिए पचहत्तर परसेंट बारहवीं में परसेंट लिए हुए हैं आपने सभी में जितने विषय हैं आपके, तो उनको मल्टीप्लाई कर देंगे पॉइंट टू फाइव से, मतलब पच्चीस परसेंट है जो वो सेकेंडरी एजुकेशन जो बारहवीं है उसके अंक लगेंगे आपको, जितने परसेंटेज हैं उसका पच्चीस परसेंट।
दसवीं वाले का। बारहवीं में है जो पैंतालीस परसेंट लगेगा, बारहवीं में जितने आपने मार्क्स लिए हैं। और जो आपने डिप्लोमा किया है उसके तीस परसेंट मार्क्स लगेंगे। आपने जितने सत्तर परसेंट लिए हैं तो उसका तीस परसेंट हो जाएगा, इक्कीस नंबर। ऐसे करके जो मार्क्स है कैलकुलेट किए जाएंगे, दो डेसिमल तक कैलकुलेट किए जाएंगे। अब बात कर लेते कि भाई फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। फॉर्म देखिए, जो eligible कैंडिडेट हैं उनको हमने पहले ही बता दिया आपको कि एक अगस्त से शुरू हो चुकी है। और जो साइट है इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे हम आपको। जो साइट है वो है M C D online dot G O V dot in है। और जो आपने एक बार वह फिल कर दिया फॉर्म तो आप दोबारा से उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते, कोई चेंज नहीं कर सकते आप। अब देखिए, जो आप अप्लाई करेंगे आपकी स्क्रीन पर कुछ ऐसा स्क्रीन आएगा जब अप्लाई करेंगे। इसमें जो पोस्ट अप्लाइड फॉर है अपने आप ऑटोमेटिकली फिल होगी, और जो जॉब प्रोफाइल है ये भी अपने आप, और पे और टाइप ऑफ Recruitment है ये सभी है जो अपने आप फिलिंग ऑटोमेटिकली फिल मिलेंगे आपको। और फिर आपको ये सिलेक्ट करने हैं आपको इनमें से जो आपकी ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तीन, और उसके बाद नेक्स्ट करना है। और उसके बाद आपका हम बता दें कि भी जो इसकी जो वो है पेमेंट है कितनी मिलेगी, सैलरी कितनी मिलेगी। सैलरी मिलेगी आपको जो छठा वेतन है, वेतन आयोग छठी है उसके अकॉर्डिंग पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये मिलेंगे आपको। और ये मिलेंगे आपको मंथली बेस बेस्ड पे, फिक्स्ड है ये आपके, आप इसके लिए कुछ क्लेम नहीं कर सकते, लेट हो जाती है या नहीं, टाइम पे मिलती है या नहीं मिलती है, इसके लिए आपको कुछ नहीं कर सकते, आपको वेट करना पड़ेगा। ये कुल पद हैं इसमें वो है एक सौ छियासठ पद हैं। जो आप मतलब कब तक जॉब कर सकते हैं ये डिपेंड करता है कि बी डी एस एस बी कब तक चाहते हैं कि आप जॉब करें, ये सारा डी एस एस बी के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये था सब कुछ अपना जो साउथ डी एम सी में निकली हुई वैकेंसी थी एक सौ छियासठ, हमने आपको बताना ज़रूरी समझा। आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं क्योंकि इसके लिए जो सी टेट वगैरह है उसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है, जो जिन्होंने सी टेट नहीं किया वो भी अप्लाई कर सकते हैं। Thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय।